Once again welcome to IFS platform. आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन टॉपिक जो हर एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। ध्यान से सुनिएगा। बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं सेपरेशन टेक्निक्स को, कि बायोमोलिक्यूल्स हैं उनको किस तरीके से सेपरेट किया जा सकता है। बायोमोलिक्यूल्स से हमारा मतलब है प्रोटीन्स हो गए, लिपिड्स हो गए, carbohydrates, nucleic acids, these are different biomolecules. और डिफरेंट पर्पस के हिसाब से इन बायोमोलिक्यूल्स को हमें सेपरेट करना होता है। तो क्या क्या मेजर टेक्निक्स है जो हम लैब कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं ताकि बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट किया जा सके। दोस्तों, तीन मेजर टेक्निक्स हैं जिनसे बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट किया जाता है। तीन मेजर टेक्निक्स में से एक टेक्निक को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, chromatography. दूसरी इंपॉर्टेंट टेक्निक है इलेक्ट्रोफोरेसिस। तीसरी इंपॉर्टेंट टेक्निक है that is referred to as centrifugation. इन तीनों ही टेक्निक्स का इस्तेमाल कर कर हम बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट कर सकते हैं। और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप साथ में एक रजिस्टर साथ में रखें ताकि आपके शॉर्ट नोट्स भी प्रिपेयर हो सके। ओके, और हो सकता है कि मैं आपका कमेंट्स का ज़्यादा <laughs> जवाब नहीं दे पाऊँ ताकि, क्योंकि क्लास का रिदम है वो भी नहीं टूटना चाहिए। बट एनी हाउ, गुड इवनिंग जो भी ज्वाइन कर रहे हैं ना। यस, पूजा, डॉली, कविता, नाराज मत होइएगा अगर मैं आपके कमेंट्स बार बार नहीं पढ़ रहा हूं तो। पर्पज इज कि किसी भी तरीके से लेक्चर की सीक्वेंस नहीं टूटे, रिदम ना टूटे। दोस्तों, <clears throat> क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं, इसके अंदर there are wide range of principles which would be applied. और हम कहेंगे ना, अगर किसी बायोमोलिक्यूल को किसी और टेक्निक से सेपरेट करा जाए या ना करा जाए, कोई ना कोई क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक ऐसी जरूर होगी उससे बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट आउट किया जा सकता है। देन इलेक्ट्रोफोरेटिक टेक्निक जनरली उन बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है जहां पर देयर इज अ डिफरेंस, पहले तो मॉलिक्यूल चार्ज होनी चाहिए and then there may be a difference in a charge और मास। और जो तीसरी टेक्निक है that is a centrifugation technique बच्चों, इसका इस्तेमाल भी बायोमोलिक्यूल्स को उनकी डेंसिटी के बेसिस पर, इन अदर वर्ड्स मास के बेसिस पर, उनकी साइज के बेसिस पर सेपरेट आउट किया जा सकता है। तो आज का हमारा मुद्दा जो हम डिस्कस कर रहे हैं बच्चों वो बहुत सिंपल सा है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं chromatography.
देखा जाए तो एक्चुअली chromatography है क्या और उसका नाम chromatography क्यों दिया गया? माइकल शोएट ने इसके बारे में सबसे पहले टेक्निक का इस्तेमाल किया। उन्होंने इस टेक्निक से कलर्ड प्लांट पिगमेंट्स को सेपरेट किया paper का इस्तेमाल कर कर, है ना। क्रोम का मतलब होता है कलर, ग्राफिक का मतलब कुछ paper से रिलेटेड है, तो paper chromatography का इस्तेमाल कर कर उन्होंने कलर्ड पिगमेंट्स का सेपरेशन करने के लिए इस तकनीक का इस्तेमाल किया था, इसलिए इसे क्या कहा गया? chromatography. बट आज हम जानते हैं दोस्तों, इस टेक्निक का इस्तेमाल हम कलर्ड पिगमेंट्स के लिए और उसके अलावा बाकी सारे बायोमोलिक्यूल्स हैं, चाहे वो कलर्ड हो चाहे कलर्ड ना हो, उनके सेपरेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, chromatography basically it is a separation technique जिससे हम जो डिफरेंट कंपोनेंट्स है मिक्सचर के अंदर, हो सकता है डिफरेंट तरीके के लिपिड्स हो, हो सकता है डिफरेंट तरीके के अमीनो एसिड्स हो, हो सकता है डिफरेंट तरीके के कार्बोहाइड्रेट्स हो, उनको इन या इवन डीएनए, आरएनए, डिफरेंट तरीके के आरएनए हो, उनको इस टेक्निक से सेपरेट कर सकते हैं। Yes, very good Mahima, yes Urmila. Then second important बात कि किसी भी क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक की आप बात करेंगे उसमें दो कंपोनेंट जरूर होते हैं दोस्तों। एक कंपोनेंट होता है मोबाइल फेस, नाम से ही पता चल रहा है जो मूव कर रहा है, है ना, which moves would be referred to as mobile phase. और एक चीज जो स्टैटिक रहती है उसे कहा जाता है स्टेशनरी फेस। स्टेशनरी फेस का काम है कि जो मॉलिक्यूल माइग्रेट कर रहे हैं उनको रोको, और मोबाइल फेस का काम है कि मॉलिक्यूल्स को स्टेशनरी फेस पर आगे की तरफ प्रोसीड कराते रहे, आगे की तरफ ले जाने की कोशिश करें, है ना। जैसे कुछ आपके विशेष दोस्त होते हैं, वह हर समय आपके राह का रोड़ा पर बनकर आपको रोकने की कोशिश करते हैं, वो स्टेशनरी फेस है। तो कुछ विशाल सर जैसे शिक्षक होते हैं, टीचर्स होते हैं, जो हमेशा आपको मोटिवेट करते हैं, कहते रहते हैं चलो चलो आगे चलो, मोबाइल फेस की तरह काम करते रहते हैं, चाहे वो प्रांशु सर हो या बाकी टीचर्स हो, है ना। तो इसी तरीके से स्टेशनरी फेस का काम है जो कि अट्रैक्ट करेगा सॉल्यूट को कि रुक जाओ, आगे मत जाओ, आगे जाने की क्या जरूरत है, मेरे साथ ही रहो। मोबाइल फेस का काम है नहीं नहीं तुम आगे चलते रहो। अब मॉलिक्यूल की मर्जी, आप लोगों की मर्जी कि आप रुक जाओगे या इसी तरीके से लगातार अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते जाओगे। अलग-अलग स्टूडेंट्स की अलग-अलग टेंडेंसी होती है, इस तरीके से अलग-अलग सॉल्यूट्स की भी अलग-अलग टेंडेंसी होती है। कोई कम डिस्टेंस ट्रेवल कर पाता है, कोई ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर पाता है, ठीक है। तो हम क्या करें, किसी भी आप chromatography की बात करेंगे उसमें दो चीजें जरूर होगी, एक होगी स्टेशनरी फेस और दूसरी होगी मोबाइल फेस।
स्टेशनरी फेज सॉलिड हो सकती है, स्टेशनरी फेज लिक्विड भी हो सकती है, जनरली जो क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स में इस्तेमाल की जाती है। और जनरल chromatography के अंदर जो मोबाइल फेज होती है दोस्तों, जिसका काम है मूव मॉलिक्यूल्स को आगे की तरफ लेकर जाना, वह लिक्विड भी हो सकती है और गैसियस तरीके की भी हो सकती है। वेरी गुड पिंकी, प्लीज हाँ बाकी लोग भी नोट्स बनाए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों जैसे मैं कह चुका हूं, मोबाइल फेज का काम क्या है कि जो सॉल्यूट्स हैं मिक्सचर के अंदर उनको डिसॉल्व कर कर आगे की तरफ लेकर जाना। किसके ऊपर? स्टेशनरी फेज पर। और स्टेशनरी फेज क्या है? उनके रास्ते में रुकावट डालता रहता है, रोड़ा डालता रहता है कि मिक्सचर के कंपोनेंट सारे के सारे आगे ना बढ़ जाए, कुछ बेचारे अटक भी जाते हैं, आगे नहीं चल पाते। ठीक है, ये तो बेसिक बात हो गई कि इसमें दो चीजें हो गई, एक मोबाइल फेज हो गई और एक स्टेशनरी फेज हो गई। देन दोस्तों स्टेशनरी फेज की शेप कैसी है उसके आधार पर chromatography को दो टाइप में बांटा जा सकता है। स्टेशनरी फेज सिंपली एक paper शीट जैसी हो सकती है या ग्लास प्लेट जैसी हो सकती है, माइका की शीट जैसी हो सकती है, उसे क्या कहा जाएगा? Sheet chromatography. स्टेशनरी फेज एक पाइप के अंदर जैसे चॉक पाउडर भरा हुआ है उस तरीके से कॉलम के फॉर्म में हो सकती है। So it may be in form of column जिसके अंदर स्टेशनरी फेज भरी हुई हो सकती है, उसे कहा जाएगा column chromatography. Yes, very good Syed. Sheet chromatography के एग्जाम्पल की बात करें तो उम्मीद करता हूं सबने ही बीएससी क्लासेस में इन दोनों ही टेक्निक का जरूर इस्तेमाल किया होगा। एक है paper chromatography और दूसरी है आपकी thin layer chromatography. Okay, so these are two major techniques of sheet chromatography. Then column chromatography, जिसमें शीट chromatography के कंपैरिजन में रिजोल्यूशन बेटर होता है, सेपरेशन बढ़िया होता है, पृथक्करण अच्छे ढंग से होता है। column chromatography के अगर हम दोस्तों एग्जाम्पल की बात करें तो कई सारे हैं। Gel Permeation chromatography है, ion exchange chromatography है, एफिनिटी chromatography है, रिवर्स फेज, हाइड्रोफोबी, hydroxyapatite या उन्हीं के advanced version HPLC, gas liquid chromatography आदि।
So these all are example of column chromatography and these two are example of sheet chromatography. Basic difference तो समझ में आ गया ना कि इस तरीके के अभी आगे, आगे, आगे पढ़ेंगे डिटेल में तो और क्लियर हो जाएगा। अगर इस तरीके से बेसिक शीट के फॉर्म में है, ऐसे टू डायमेंशनल शीट के फॉर्म में है, तो उसे शीट chromatography कहा जाएगा। और इस तरीके से कॉलम के फॉर्म में अगर आपने स्टेशनरी फेज को भर रखा है, है ना, ऐसा कोई कॉलम है और उस कॉलम के अंदर आपने स्टेशनरी फेज को भर रखा है, तो उसे क्या कहा जाएगा? column chromatography. यहां पर शीट के ऊपर आपने स्टेशनरी फेज को एड्सॉर्ब करके रखा है या शीट खुद स्टेशनरी फेज का काम कर रही है। यहां पर जनरली हम देखते हैं मॉलिक्यूल्स इस तरीके से ऊपर की तरफ ट्रेवल करेंगे, यहां पर नीचे की तरफ मॉलिक्यूल्स हैं वह माइग्रेट करेंगे। ठीक है, यहां तक क्लियर? फाइनल रिजल्ट इस वीक में आ जाएगा विकास, है ना, और पहले से ही आप लोगों को बेस्ट विशेष उसके लिए। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर रहे हैं शीट chromatography. देख ही रहा है आपको, देखो एक ये सबने थिन लेयर chromatography TLC की होगी। एक बीकर है, बीकर के अंदर हमने क्या रख रखा है, एक थिन शीट रखी हुई है, TLC रखी हुई है, और यहां पर कहीं पर हमने सॉल्यूट्स को अप्लाई किया। मोबाइल फेस देखो धीरे धीरे ऊपर की तरफ चढ़ रही है और मोबाइल फेस जैसे चढ़ रही है वैसे वैसे ये कलर्ड सॉल्यूट्स हैं, ये देखो कलर्ड सॉल्यूट है, वो भी धीरे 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 आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, पर सारे के सारे एक स्थान तक नहीं बढ़ रहे हैं, कुछ आगे जा रहे हैं, कुछ पीछे जा रहे हैं। ये सब आपने जरूर देखा होगा। तो शीट chromatography में दोस्तों स्टेशनरी फेज या तो paper की या सिलिका शीट की बनी हुई होती है। चाहे paper सेलुलोज के फाइबर्स हैं, सिलिका की बात करें, दोनों का नेचर पोलार होता है। पोलार का मतलब तो पता ही है, जो पानी के साथ दोस्ती कर पाए, जो हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन शो कर पाए। ठीक है दोस्तों, स्टेशनरी फेज पोलार है तो ऑब्वियसली जो पोलार स्टेशनरी फेज है वो पोलार मॉलिक्यूल को रोकने की कोशिश करेगी। भाई नॉन पोलार को तो मुंह नहीं लगाएगी ना। पोलार स्टेशनरी फेज है तो पोलार स्टेशनरी फेज पर कोई सॉल्यूट्स ऊपर की तरफ ट्रेवल कर रहा है तो पोलार मॉलिक्यूल्स को रिटार्ड करेगी। नॉन पोलार मॉलिक्यूल रिटार्ड नहीं होंगे या नेग्लिजिबल उनका रिटार्डेशन होगा। पर अब मॉलिक्यूल को आगे की तरफ ले जाने का काम कौन करता है? ऊपर की तरफ मोबाइल फेस। मोबाइल फेस का नेचर जनरली नॉन पोलार लिया जाता है और it could be a mixture of polar and non polar solvents. ठीक है, यहां तक बात।
ओके, सो स्टेशनरी फेज कैसी ली जाती है? पोलार, चाहे वो paper की बात करें चाहे सिलिका। मोबाइल फेज जनरली कैसी होती है? नॉन पोलार सॉल्वेंट, है ना। That could be, let's say, butanol, that could be methanol, ethanol, it could be a mixture of two and three things. Okay दोस्तों, प्रिंसिपल Paper chromatography में कोई पूछे कि किस बेसिस पर सेपरेशन हो रहा है, है ना, एक वॉटमैन फिल्टर paper इस्तेमाल किया, उसके अंदर आपने अमीनो एसिड्स का सेपरेशन किया सपोज, तो किस प्रिंसिपल पर अमीनो एसिड्स ने डिस्टेंस ट्रेवल की, कौन आगे गया कौन पीछे गया, जहां पर आपने सैंपल अप्लाई किया उससे। तो हम कहते हैं Paper chromatography के अंदर जो प्रिंसिपल लगता है that is liquid liquid partition. क्या लगता है? Liquid liquid partition. जबकि TLC के अंदर लगता है सॉलिड लिक्विड एड्सॉर्प्शन। ज्यादा डिटेल में न जाते हुए सिर्फ ये इतनी सी बात हमें याद रखनी दोस्तों। Paper chromatography के अंदर some liquid get trapped in cellulose microfibrils and another liquid travel on that particular paper. तो जो लिक्विड सेलुलोज माइक्रोफाइब्रिल्स के अंदर ट्रैप है वह सॉल्यूट को रोकना चाहता है, और दूसरा लिक्विड जो मूव कर रहा है, आगे की तरफ बढ़ रहा है, वह सॉल्यूट्स को आगे ले जाना चाहता है। तो इसे कहा जाता है liquid liquid partition. Then thin layer chromatography में क्या होता है कि जो स्टेशनरी फेज की सिलिका है दैट इज सॉलिड, और उसके ऊपर जैसे यहां पर बताया भी जा रहा है सॉलिड स्टेशनरी फेज के ऊपर लिक्विड मोबाइल फेज मूव कर रही है। सॉलिड जो स्टेशनरी फेज है वह सॉल्यूट्स को, माइग्रेटिंग मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करती है कि मत चढ़ो और ऊपर मत जाओ और ऊपर मत जाओ। कौन सा प्रिंसिपल अप्लाई होता है यहां पर? Solid liquid partition. इतनी बात नहीं भूलिएगा कि Paper chromatography में प्रिंसिपल जो मेजर प्रिंसिपल अप्लाई लगता है लिक्विड लिक्विड पार्टीशन, और TLC में मेनली जो अप्लाई होता है that is solid liquid partition. हाँ, ये इमोशन बैच ही है आप लोगों के लिए, इमोशन बैच 2। दोस्तों, जब कभी भी आप Paper chromatography की बात करते हैं तो एक टर्म बार बार आया होगा, RF value, retardation factor, relative movement of solute against solvent front, यानी सॉल्यूट की तुलना में सॉल्वेंट की तुलना में सॉल्यूट ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की।
बेसिकली ये रिलेटिव मूवमेंट की बात है कि अगर मैं 10 कदम चला तो आप कितने कदम चले, 3 या 4 या 5 या 6 या 7। जो लोगों की बात में आ जाएगा, मेरे, मैं तो 10 कदम चला जाऊंगा अगर मैं मोबाइल फेज हूं। कुछ लोग 3 कदम पर ही रुक जाएंगे, लोगों की बात पर रुक जाएंगे, कुछ 4 कदम चलकर रुक जाएंगे, कुछ 5 कदम रुक कर रुक जाएंगे। वो डिपेंड करता है कि किसको स्टेशनरी फेज ने कितना रोका और मैं कितना जोश दिलाकर आपको आगे की तरफ ले जा पाया। तो रिलेटिव डिस्टेंस ऑफ सॉल्यूट क्या है? Relative distance of solute as compare to the distance travelled by solvent. और ये अगर chromatography में स्टैंडर्ड कंडीशंस मेंटेन रखी जाए या आइडेंटिकल कंडीशंस मेंटेन रखी जाए तो किसी भी मॉलिक्यूल की आरएफ वैल्यू कांस्टेंट होती है, क्योंकि अगर सॉल्वेंट ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा तो सॉल्यूट भी तो ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। ठीक है, तो लेट्स से इस डायग्राम के हिसाब से कोई एक सॉल्यूट है, वह यहां तक ट्रेवल कर रहा है, है ना, कोई सॉल्यूट एक यहां तक ट्रेवल कर रहा है, कोई दूसरा सॉल्यूट यहां तक ट्रेवल कर रहा है, और जो सॉल्वेंट है उस सॉल्वेंट ने यहां तक डिस्टेंस ट्रेवल की, और मान लो सॉल्वेंट ने जो डिस्टेंस ट्रेवल की दैट इज 10 सेंटीमीटर, उसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की? 10 सेंटीमीटर। किसी एक सॉल्यूट बी ने 8 सेंटीमीटर ट्रेवल की, और कोई दूसरा सॉल्यूट हो सकता है जिसमें 4 सेंटीमीटर सपोज ट्रेवल की। तो हम कह रहे हैं distance travelled by the mobile phase is 10 centimeter, distance traveled by a solute B is 8 centimeter and distance traveled by the solute A is 4 centimeter. तो आप आराम से आरएफ वैल्यू निकाल सकते हैं। दोस्तों ये डिस्टेंस कहां से कैलकुलेट करना है? जहां पर आपने सैंपल को अप्लाई किया था वहां से जो बैंड आ रहा है उसके सेंटर में, यानी बैंड काफी थिक हो सकता है, तो हमें क्या पकड़ना है? उसका सेंटर पकड़ना है। तो हम अब निकाल सकते हैं आरएफ वैल्यू सॉल्यूट ए की। आरएफ वैल्यू सॉल्यूट ए की क्या निकली कि सॉल्यूट ए ने डिस्टेंस ट्रेवल की 4, 10 सेंटीमीटर की तुलना में 4/10 आरएफ वैल्यू ए की आ गई। इसी तरीके से आरएफ वैल्यू बी की कितनी आई? 8/10, कितनी आई? 0.8। ठीक है, तो रिटार्डेशन फैक्टर की वैल्यू हमने इस तरीके से कैलकुलेट कर दी। बताओ रिटार्डेशन फैक्टर की यूनिट्स क्या होगी, आरएफ वैल्यू की यूनिट्स क्या होगी, कोई बता सकता है?
ठीक है, तो मैंने क्या बताया कि हमने इस जगह पर बच्चों सॉल्यूट लगाया था, है ना, दो मिक्सचर लगाया था, ए और बी का मिक्सचर, और फिर मोबाइल फेज में रखने पर मोबाइल फेज कितने सेंटीमीटर ट्रेवल की, 10 सेंटीमीटर मोबाइल फेज है वह ट्रेवल कर गई। सॉल्यूट ए ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, 4 सेंटीमीटर। सॉल्यूट बी ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, 8 सेंटीमीटर। तो आर एफ वैल्यू ए की क्या आई, उसने ट्रेवल किया 4 centimetre as compare to 10 centimetre travel by solvent front. इसी तरीके से सॉल्यूट बी ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, 8 centimetre as compare to the 10 centimetre distance travel by same solvent. Yes, very good, बहुत अच्छा। तो आर एफ वैल्यू की कोई यूनिट नहीं होती है बच्चों। कोई यूनिट क्यों नहीं होती है? शाबाश, क्योंकि ये भी सेंटीमीटर में है और ये भी सेंटीमीटर, और सेंटीमीटर सेंटीमीटर से कट गया, सेंटीमीटर सेंटीमीटर से कट हो गया। So R F value is a unitless. दोस्तों अगर हमने 10 सेंटीमीटर चलाया तो सॉल्यूट ए ने 8 सेंटीमीटर चला, solute sorry solute distance travelled by solute B is 8 centimetre, distance travelled by solute A is 4 centimetre. अगर आप इसको 20 सेंटीमीटर ट्रेवल कराते, अगर ये 20 सेंटीमीटर ट्रेवल करता तो ये 16 सेंटीमीटर फिर ट्रेवल करना चाहिए और फिर इसको 8 सेंटीमीटर ट्रेवल करना चाहिए। आर एफ वैल्यू अभी भी आपकी 8 बाय 10 आती, that would have been 8 by 20 आती, that would have been 0.4, और 16 बाय 20 आती which would have been still 0.8. So what I want to say is RF value remain constant. Distance अगर सॉल्वेंट ज्यादा ट्रेवल करेगा तो सॉल्यूट भी ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर जाएगा। ठीक है, यहां तक बात। सॉल्वेंट को 10 से 20 सेंटीमीटर ट्रेवल कराओगे, डबल डिस्टेंस कर दोगे तो सॉल्यूट जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो भी डबल हो जाएगा, इसलिए RF value will remain same. और इंपॉर्टेंट बात कि आरएफ वैल्यू कभी 1 से ज्यादा नहीं हो सकती। 1 से ज्यादा तो कैसे हो सकती है, सॉल्वेंट से ज्यादा सॉल्यूट जा ही नहीं सकता, है ना। हद से हद सॉल्वेंट जब 10 सेंटीमीटर ट्रेवल किया तो सॉल्यूट 10 सेंटीमीटर से ज्यादा तो जा ही नहीं सकता। इसलिए कभी भी आरएफ वैल्यू की आंसर कैलकुलेट करें तो 1 से तो ज्यादा नहीं आना चाहिए। देन फ्रेंड्स और आगे बात करते हैं। आरएफ वैल्यू कांस्टेंट है, it do not change by distance travelled और बाय द टाइम ऑफ रन, यानी आधा घंटा आपने इसको रन किया या 1 घंटा रन किया या 10 मिनट रन किया, उसे आरएफ वैल्यू में चेंज नहीं आएगा। तो चेंज किसमें आता है? चेंज आता है Distance travelled by solute as well as distance travelled by solvent, दोनों में तुलना, तुलनात्मक रूप रिलेटिव सेम चेंज आता है, इसलिए आरएफ वैल्यू ऑलमोस्ट सेम रहती है। हाँ, अगर आपने क्रोमेटोग्राम को चेंज कर लिया, मोबाइल फेज को चेंज कर लिया, कंडीशंस को बदल दी, तो फिर आरएफ वैल्यू में भी चेंज आ सकता है। पर अगर कंडीशंस आइडेंटिकल रखी है तो फिर आरएफ वैल्यू में कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। देन फ्रेंड्स, ये तो बात हुई हमारी शीट chromatography के बारे में। दूसरी इंपॉर्टेंट टेक्निक है that is the column chromatography. और जैसे मैं बता चुका हूं, column chromatography के अंदर कॉलम के अंदर स्टेशनरी फेज भरी हुई होती है, स्टेशनरी फेज इन कॉलम। और फिर पीछे पहले अगर सैंपल को लोड किया, फिर पीछे पीछे हम मोबाइल फेज को लोड करते हैं। सॉल्यूट्स इस तरीके से आगे बढ़ते जा रहे हैं, कुछ सबसे पहले इल्यूट आउट हो जाएंगे, कुछ सेकंड नंबर पर इल्यूट आउट होंगे, कुछ थर्ड नंबर पर इल्यूट आउट होंगे। यहां पर आप आरएफ वैल्यू की बजाय often you use a term, either you use a term that is referred to as retention time. क्या इस्तेमाल करते हैं यहां पर टाइम, या तो आप लेते हैं रिटेंशन टाइम कि कितने मिनट के बाद सॉल्यूट बाहर निकल कर आया, या you use a retention volume कि कितने एमएल के बाद वह निकल कर बाहर आया सॉल्यूट, एक एमएल के बाद, दो एमएल के बाद या पांच एमएल के बाद, क्योंकि मोबाइल फेज कंटिन्यूअसली यहां पर गिरती जाएगी, है ना। तो पहला एक एमएल अलग ट्यूब में ले लिया, दूसरा एमएल दूसरी ट्यूब में ले लिया, तीसरा एमएल तीसरी ट्यूब में, चौथा एमएल चौथी ट्यूब में, पांचवा एमएल पांचवी ट्यूब में, तो कितने एमएल वाले फ्रैक्शन के अंदर हमारा सॉल्यूट अवेलेबल है, जिसे क्या कहा जाएगा, रिटेंशन वॉल्यूम। ठीक है, यहां तक बात। या कितने मिनट के बाद आया, तो that would be referred to as retention time. Welcome Ashok, but बस आपसे लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि अच्छी चीज को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। बस हमें आपसे दो ही चीजें चाहिए, एक रिजल्ट और दूसरा आप लोगों का सपोर्ट, ताकि ये क्लासेस उन सभी लोगों तक पहुंच पाए जो किसी वजह से पैसा नहीं दे पा रहे हैं और उनको नॉलेज अक्वायर करना है, है ना। दोस्तों, आप शेयर करेंगे तो जो जरूरतमंद लोग होंगे उन तक भी ये लेक्चर्स जरूर पहुंचेंगे। नाउ column chromatography में स्टेशनरी फेज है, वह या तो ग्लास का कॉलम होता है या स्टील का कॉलम होता है, उसके अंदर भर, भरा जाता है। ठीक है, स्टेशनरी फेज जनरली सॉलिड होती है, जो कि सिलिका की हो सकती है, चारकोल वाली हो सकती है, पोरस बीड्स वाली हो सकती है, आयन एक्सचेंज बीड्स वाली हो सकती है, इवन अल्काइलेटेड सिलिका हो सकती है। कुछ जगहों पर स्टेशनरी फेज गैसियस भी हो सकती है।
स्टेशनरी फेज का काम वापस वही है कि जाने वाले मॉलिक्यूल्स को रोकना। अरे भैया कहां जा रहे हो, रुको रुको, चाय पीकर जाओ, कॉफी पीकर जाओ, रुको रुको रुको। तो कुछ बात मान लेते हैं तो थोड़े पिछड़ जाते हैं, और जो नहीं मानते वह उस अपनी स्पीड से मोबाइल फेस के साथ साथ आगे बढ़ते रहते हैं। दोस्तों यहां पर जो लिक्विड मोबाइल फेस है, जनरली लिक्विड होती है। अगर हम देखेंगे गैस लिक्विड chromatography में, वहां थोड़ा सा मामला बदल जाएगा। गैस लिक्विड chromatography में क्या होगा, मोबाइल फेस लिक्विड होगी, सॉरी स्टेशनरी फेज लिक्विड होगी और मोबाइल फेस हम क्या ले लेंगे, गैस ले लेंगे। बाकी जनरली जो मोबाइल फेस है वो कैसी होती है, लिक्विड होती है। लिक्विड मोबाइल फेस इस कॉलम के थ्रू निकलती है, ऊपर से नीचे की तरफ फ्लो करती है, या तो सिंपल ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से या इवन प्रेशर पंप लगाकर प्रेशराइज पंप के थ्रू भी मोबाइल फेस को नीचे की तरफ मूव कराया जा सकता है। ठीक है, यहां तक बात। चलो आगे बात करते हैं बच्चों। chromatography के अंदर हालांकि इस क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक का अब ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता, पर फिर भी थोड़ी बहुत जानकारी इसके बारे में होनी चाहिए। That is referred to as hydroxyapatite chromatography. Chromatography का नाम क्या है? Hydroxyapatite chromatography. Hydroxyapatite है क्या? बेसिकली देखा जाए तो चूना, कैल्शियम फॉस्फेट है। It is hydroxylated calcium phosphate more accurately. तो हाइड्रोक्सीपेटाइट में हम क्या करते हैं, कॉलम के अंदर, इतनी सी बात याद रखो कि जो हमारा दोस्तों कॉलम है, ये कॉलम बनाते हैं अच्छे ढंग से, ये बन गया हमारा कॉलम, और इस कॉलम में भर देते हैं क्या, इस कॉलम में भर देते हैं हम calcium phosphate, hydroxylated calcium phosphate, इस तरीके का भर लिया। हाइड्रोक्सिलेटेड कैल्शियम हाइड्रोक्सीपेटाइट पता है इस तरीके का हमारे बोन्स में भी पाया जाता है, बोन पाउडर भी कह दो, हमारे हड्डियों में भी खूब, हड्डियों का चूरा यहां पर हमने भर दिया। बेसिकली हाइड्रोक्सीपेटाइट chromatography का इस्तेमाल प्रोटीन न्यूक्लिक एसिड दोनों के सेपरेशन यानी चार्ज्ड मॉलिक्यूल के सेपरेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, स्पेशली नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल के सेपरेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। मेनली इसका इस्तेमाल न्यूक्लिक एसिड्स के लिए किया गया है, है ना।
हाँ, C A three P O four, very good, शाबाश बेटा। अब यहां पर मान लो हमने कुछ किसी एक मिक्सचर को लोड किया और उनको कहा भाई तुम आगे आगे चलो, तो कुछ मिक्सचर यहां तक चलेंगे, कुछ मिक्सचर यहां तक चलेंगे, कुछ मिक्सचर यहां तक चलेंगे, और पीछे क्या चला रहे हैं? पीछे चला रहे हैं मोबाइल फेस। मोबाइल फेस को कह रहे हैं भाई चलो चलो चलो, तो मोबाइल फेस इधर से गिर भी रही है हमारी मोबाइल फेस, समझ लीजिएगा यहां से कहीं से गिर भी रही है। ये हमारे डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं विच विल गेट सेपरेटेड, जो क्या होंगे, सेपरेट आउट हो जाएंगे। तो different components they will get separate out. कोई ए कंपोनेंट हो सकता है, कोई बी हो सकता है, कोई सी हो सकता है, और यहां पर वह सेप अलग अलग टेस्ट ट्यूब ले लेते हैं, उन अलग अलग टेस्ट ट्यूब में हम इनको सेपरेट आउट कर लेंगे। दोस्तों जो hydroxyapatite chromatography है इसे मिक्स्ड मोड chromatography भी कहा जाता है, क्योंकि कैल्शियम भी है और फॉस्फेट भी है। फॉस्फेट की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शंस हो सकते हैं। Phosphate generally positive charge molecules को अटका सकता है, आकर्षित कर सकता है, रोक सकता है, सॉल्ट ब्रिजेस बना सकता है। और क्योंकि यहां पर कैल्शियम भी है, कैल्शियम एक मेटल है, तो मेटल के प्रति जो एफिनिटी रखते हैं मॉलिक्यूल्स, जैसे कोई नेगेटिव चार्ज न्यूक्लिक एसिड्स, वह भी hydroxyapatite chromatography पर सेपरेट आउट किए जा सकते हैं। तो दो फंडे लग रहे हैं, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन वाला, सॉल्ट ब्रिज वाला, और दूसरा जो फंडा लग रहा है वो लग रहा है मेटल एफिनिटी, इसलिए इसको क्या कहा, मिक्स्ड मोड chromatography. क्या कहा, मिक्स्ड मोड chromatography. दोस्तों इस chromatography के अंदर जनरली जो हम मोबाइल फेस इस्तेमाल करेंगे वह क्या इस्तेमाल करेंगे, फॉस्फेट का। मोबाइल फेस जो हम इस्तेमाल करने वाले दैट इज फॉस्फेट बफर। और इल्यूशन ऑर्डर याद रखें कि अगर आपके पास कोई सर्कुलर सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या डीएनए है, लीनियर सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए या आरएनए है, लीनियर डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, तो सबसे पहले आगे कौन गति कर रहे होंगे? सबसे पहले आगे गति कर रहे होंगे circular single standard. Double standard बाद में आएंगे। सबसे पहले इल्यूट आउट कौन होंगे? सिंगल स्टैंडर्ड। और बाद में कौन इल्यूट आउट होंगे? बाद में इल्यूट आउट होंगे डबल स्टैंडर्ड। डबल स्टैंडर्ड में भी है ना, पहले कौन सेपरेट आउट होंगे? सिंगल स्टैंडर्ड, और बाद में कौन सेपरेट होंगे? डबल स्टैंडर्ड। बीच में कौन हो गए? सर्कुलर और मतलब डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड के बीच में कौन से हो गए? That is linear single standard DNA या आरएनए। तो सबसे आगे कौन आ रहा होगा? सिंगल स्टैंडर्ड सर्कुलर, ऐसा लिख सकते हैं। फिर कौन आ रहा होगा? लीनियर सिंगल स्टैंडर्ड। फिर कौन आ रहा होगा? लीनियर डबल स्टैंडर्ड, ऐसे।
ऐसे ऐसे बना लो, वन टू थ्री। दोस्तों ये बैचेस आपके आईएफएस ऐप पर भी हो रहे हैं, अगर मतलब कई बार आपको ध्यान नहीं रहता है तो आप आईएफएस थ्रू ऐप के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं, वहां पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। और आईएफएस ऐप में भी बहुत मज़ेदार चीज़ें लेकर आने वाले हैं आप लोगों के लिए, बस थोड़ा सा सस्पेंस आप लोगों के लिए। बट अभी तो ये क्लासेस एंजॉय करो, बाद में आप टेस्ट भी एंजॉय करोगे। थोड़ा सा हमारी क्लासेस हो जाए, आप इमोशन बैच वाले भी टेस्ट को एंजॉय करोगे कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं। देन दूसरी इंपॉर्टेंट, या चलो उससे मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं, है ना, बाद में इसका जवाब देंगे कि मेरे पास एक P B R three two two है, क्या है? P B R three two two है, ए। बी है मेरे पास five into one seven four bacteriophage, one seven four bacteriophage, या P B R three two two भी क्यों गए, अपन एक सिंपल सा और ले लेते हैं। हाँ, फाइव आपके पास मान लेते हैं कि फाइव वन सेवन फोर बैक्टीरियोफेज लिख देते हैं, चलो five into one seven four bacteriophage आपने लिख दिया। फिर आपने लिख दिया बच्चों कि there is a P B R three two two लिख, चलो ये वापस लिख देते हैं। And then there is some, मान लो कोई आईएफएस जीन है, इनका सेपरेशन प्रोफाइल क्या होगा? अगर आपको कहा कि ये थाउजेंड न्यूक्लियोटाइड का है मान लो एक बार के लिए, और इसको P B R three two two लिखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, हम पी बी आर की बजाय प्लाज्मिड I F A S है जो कि टेन थाउजेंड बेस पेयर का है, और एक आई एफ एस जीन है वह भी थाउजेंड बेस पेयर का है। फर्क यह है कि प्लाज्मिड आई एफ एस है वह सर्कुलर है और आई एफ एस जीन है वह आपका लीनियर है। बस अब बताओ क्या सेपरेशन प्रोफाइल होगा। वेरी गुड गूगल पे।
अभी ऑफर चल रहा है बेटा, अब कौन से 15 अगस्त की इंतजार कर रहे हो, दिसंबर का एग्जाम आ जाएगा, ऑफर के चक्कर में अपना समय थोड़ी व्यर्थ कर सकते हो बेटा, और काफी अच्छा ऑफर चल रहा है, है ना, नहीं तो हमारी इमोशन बैच जिंदाबाद। ठीक है, देखो दोस्तों, सबसे पहले तो सिंगल स्टैंडर्ड ही आएगा। सबसे पहले कौन आएगा? सिंगल स्टैंडर्ड, फिर आएगा डबल स्टैंडर्ड। डबल स्टैंडर्ड में भी पहले कौन आएगा? सर्कुलर या लीनियर? क्या गड़बड़ कर रहे हो? देखो आपने ध्यान दिया नहीं दोस्तों। सबसे पहले तो आपके पास सिंगल स्टैंडर्ड आएगा, फिर आपके पास डबल स्टैंडर्ड आएगा, और सर्कुलर और लीनियर में से सर्कुलर पहले निकलेगा। तो हमें क्या लिखना है? पहले सिंगल स्टैंडर्ड को पहले ढूंढना है, तो सिंगल स्टैंडर्ड तो ये एक ही हो गया ए। अब हमारे पास पीछे आएगा डबल स्टैंडर्ड। डबल स्टैंडर्ड में भी हमारे पास क्या पीछे बच गया? एक सर्कुलर है और दूसरा लीनियर। तो पिछली स्लाइड में हमने क्या पढ़ा था कि पहले आपके पास सर्कुलर आएगा फिर लीनियर आएगा। तो आपके पास पहला सर्कुलर आएगा मतलब बी, और फिर लीनियर आएगा, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर, और फिर कौन आएगा? डबल स्टैंडर्ड लीनियर। चलो शाबाश। खैर अब इस इंफॉर्मेशन के साथ हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम बात कर रहे हैं Gel Permeation chromatography. तो इसको तो मारो गोली, पर ध्यान रखें, इसका मतलब आप थोड़ा ध्यान से नहीं देख रहे हो, आराम से आप चीजें नोट डाउन नहीं करो, ध्यान से देखते तो गड़बड़ नहीं होती। खैर अब बच्चों हम बात कर रहे हैं Gel Permeation chromatography के बारे में। Gel Permeation chromatography देखा जाए तो सबसे बेस्ट टेक्निक है अगर मॉलिक्यूल्स को उनके नेटिव मॉलिक्यूलर वेट के आधार पर सेपरेट करना हो, उनकी साइज के आधार पर सेपरेट करना हो। So in other words we say that the principle for separation for gel permeation chromatography is size और हाइड्रोडायनेमिक वॉल्यूम, कि भाई उसका वॉल्यूम कितना है, कितनी जगह को वो ऑक्यूपाई कर रहा है, या उसका रेडियस ऑफ गायरेशन कितना है, उसका रेडियस, उस मॉलिक्यूल का रेडियस ऑफ गायरेशन कितना है, क्या मॉलिक्यूल इस तरीके का है या मॉलिक्यूल इस तरीके का है। सो, क्या क्या टर्म इस्तेमाल कर सकते हैं? Native molecular weight, size, radius of gyration या हाइड्रोडायनेमिक वॉल्यूम।
चलो आगे बात करते हैं बच्चों। हाँ बेटा कराएंगे कराएंगे, आपके वापस सिग्नलिंग होगी, टेंशन मत लो। दोस्तों यहां पर इस तरीके की पोरस बीड्स इस्तेमाल की जाती है, जिसमें कुछ एक फिक्स पोर साइज के क्रेवाइस या ग्रूव्स होते हैं। स्मॉल साइज के मॉलिक्यूल्स बार बार इसमें फंसेंगे, आगे उनका मूवमेंट ज्यादा रिटार्ड होगा। बड़ी साइज के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इसके अंदर फंस नहीं रहे हैं, वह आसानी से इन क्रेवाइस, ग्रूव या पोर के अंदर, पोरस बीड्स के अंदर फंस नहीं रहे हैं, इसलिए वो सीधे नीचे निकल कर आएंगे। तो हम क्या कह रहे हैं कि कौन सी बोर्ड पोर बीड्स इस्तेमाल की जाती है? पोरस बीड्स इस्तेमाल की जाती है, जिसका काम है माइग्रेटिंग मॉलिक्यूल्स को अटकाना, रोकना। स्मॉल साइज के मॉलिक्यूल बार बार पोर में फंसेंगे, इसलिए उन, उनका मूवमेंट आप देख रहे हैं सबसे स्लो हो रहा है। बड़ी साइज के मॉलिक्यूल क्योंकि इन पोर में नहीं फंस रहे हैं, इसलिए वो तेजी से आगे की तरफ गति कर रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं। Yes, gel permeation chromatography is also referred to as molecular sieve, molecular exclusion chromatography. So यहां पर क्या होता है, molecules which is with a very large size they will elute first, while जो स्मॉल साइज वाले हैं they will elute last. Then friends, जो जेल मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, जो जेल मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, that is either Sephadex, that is biogel और दैट इज सेफारोस। सब इनमें से किसी भी मटेरियल का बा, बात करें है इसी तरीके पोरस बीड्स वाला स्ट्रक्चर, चाहे वो सेफाडेक्स है, चाहे बायोजेल है, चाहे सेफारोस है, अलग अलग पोर साइज वाले पोरस बीड्स वाले ये मॉलिक्यूल्स या जेल बीड्स अवेलेबल है। इल्यूशन प्रोफाइल कैसे होगी कि मान लो हमारे पास दोस्तों तीन डिफरेंट तरीके के सॉल्यूट्स हैं, है ना, तीन या दो सॉल्यूट्स हैं आपके पास। मान लो कि एक कोई प्रोटीन ए है, वह मान लो 100 किलो डाल्टन का है, और कोई प्रोटीन बी है, वह मान लो 50 किलो डाल्टन का है। दोनों ही प्रोटीन को हमने यहां पर लोड किया, आगे मूवमेंट कराया। अब आपको यह बताना है कि इनमें से कौन सा ए है, कौन सा बी है, प्रोटीन ए कौन सा है, प्रोटीन बी कौन सा है। यानी ऐसे पीक भी आया है ना, हमारे पास कोई एक इस तरीके से लिख देते हैं, यहां पर हमारे पास पीक कोई वन आया और यहां पर कोई पीक टू आया, यहां पर कोई मॉलिक्यूल है वह सेपरेट आउट भी हो गए, है ना। ये पहले वन ब्लू वाला आगे चल रहा है, ध्यान रखना ना, रेड वाला भी आपको नहीं दिख रहा, तो यहां पर कहीं पर स्मॉल साइज के मॉलिक्यूल, ये ब्लू है ना, ये पहला, तीसरा, चौथा, पांचवा, सिक्स्थ नंबर पर ये आया, सेवंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ जगह पर। तो हम ये लिख देते हैं, वॉल्यूम यहां पर लिख देते हैं, वॉल्यूम यहां पर सिक्स एम एल पर ये सेपरेट आउट हो रहा है और नाइन एम एल पर ये सेपरेट आउट हो रहा है, रेड वाला। इसको हम वन पीक दे रहे हैं, या इसको कंफ्यूजन नहीं हो, आगे नाम आप खुद समझदार हो, दे दोगे। तो पहले कौन निकल कर आया? जो भी पहले निकल कर आया होगा वो बड़ी साइज का होना चाहिए। तो this must be a protein A, क्योंकि प्रोटीन ए कितने का है? हंड्रेड किलो डाल्टन का। This must be a protein B, क्योंकि प्रोटीन बी कितने का है? फिफ्टी किलो डाल्टन का। तो फर्स्ट पीक, वेरी गुड। हाँ, कलर से भी आप जवाब दे सकते हो और आप मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से भी आंसर दे सकते हो, और सभी ने लगभग सही जवाब दिया है, शाबाश। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा दो काम की बात, Gel Permeation chromatography में नेटिव मॉलिक्यूलर वेट के आधार पर सेपरेशन हो रहा है, प्रोटीन ओलिगोमरिक है या मोनोमरिक है, जैसी स्थिति है वैसी स्थिति में सेपरेट आउट होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां पर बड़ी साइज का मॉलिक्यूल आगे मूव करता है, इसका सेपरेशन प्रोफाइल एसडीएस पेज से उल्टा है। जब हम आगे चलकर एसडीएस पेज पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि वहां पर स्मॉल साइज के जो प्रोटीन या पेप्टाइड्स हैं वह आगे चल रहे होंगे, लार्ज साइज वाले पिछड़ रहे होंगे। पर यहां पर मोटे ताजे प्रोटीन, बड़े बड़े प्रोटीन आगे दौड़ते हैं, पतले पतले वाले अटक अटक कर चलते हैं, पीछे चलते हैं। ठीक है, चलो देन इस तरीके से इल्यूशन प्रोफाइल देखने को मिलेगी आपको Gel Permeation chromatography में। तीसरी मेजर तरीके की जो क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक है, that is an ion exchange chromatography. Ion exchange chromatography, as name suggest कि it would be used for the separation of polar charged molecules on basis of their affinity toward a charged beads. कि कॉलम में आपने किस तरीके की बीड भरी है, कॉलम में अगर पॉजिटिवली चार्ज बीड्स भरी है तो नेगेटिव चार्ज मॉलिक्यूल रिटार्ड होंगे, है ना। तो डिपेंडिंग अपॉन कि हमने कॉलम में किस तरीके की बीड्स भरी है, ये कॉलम है और कॉलम में अगर आपने कोई पॉजिटिवली चार्ज वाली बीड्स भरी है तो नेगेटिव चार्ज मॉलिक्यूल्स हैं वह रिटार्ड होंगे, और अगर कॉलम के अंदर आपने नेगेटिव चार्ज बीड इस्तेमाल की है तो पॉजिटिव चार्ज वाले मॉलिक्यूल्स हैं उनकी रास्ते का रोड़ा बनेंगे, उनको अटकाने का काम करेंगे। तो दोनों तरीके की बीड्स वाले कॉलम्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Yes, cut off has been declared, so, uh, बधाई हो। ठीक है, तो दोस्तों इस लास्ट टेक्निक पर थोड़ा सा ध्यान दिए कि this is a separation of polar molecules on their affinity to ion exchanger. अब यहां पर बहुत सिंपल सा कंसेप्ट लगता है कि वह पीएच जहां पर मॉलिक्यूल पर कोई नेट चार्ज नहीं होता, जहां नेट चार्ज जीरो होता है, उसे आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कहा जाता है। और सराउंडिंग वाला पीएच अगर आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से कम है तो मॉलिक्यूल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है। सराउंडिंग वाला पीएच अगर ज्यादा है तो सेम मॉलिक्यूल के ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता क्या है तो आपको पता ही है, it is the pH where the net charge on molecule is zero. ठीक है, तो आगे बात करते हैं। जो आयन एक्सचेंजर बीड इस्तेमाल की, की जाती है वह दो तरीके की होती है। या तो वह कैटायन एक्सचेंजर, यानी जो खुद नेगेटिवली चार्ज है तो एक्सचेंज उसको करेगी कैटायंस को, कैटायन को एक्सचेंज की भाई तू आ जा बाइंड हो, कोई दूसरा कैटायन दे दिया तो दूसरा कैटायन यहां पर आकर बाइंड हो सकता है। अब ज्यादा मात्रा किसकी रखते हो, येलो वाले कैटायन की या ग्रीन वाले कैटायन की, उसके बेसिस पर चीजें यहां पर बाइंड और डिस्प्लेस कराई जा सकती है। चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं हम सीएम सेलुलोज, कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज का। दूसरा एग्जाम्पल दोस्तों एनायनिक एक्सचेंजर बीड्स, जो किस तरीके की होती है, they are positively charge beads, जो कि एनायन को एक्सचेंज करेगी। एग्जाम्पल इसका ले सकते हो डाई इथाइल अमीनो इथाइल सेलुलोज का। एग्जाम्पल क्या ले सकते हो, D E A E cellulose, di ethyl amino ethyl cellulose. तो मैंने क्या कहा अब तक कि यहां पर दोस्तों कॉलम है, उसमें कुछ चार्ज्ड बीड्स इस्तेमाल करेंगे, जो खुद नेगेटिवली चार्ज हो कैटायन को एक्सचेंज करेगी उन्हें कैटायन एक्सचेंजर बीड कहा जाएगा। जो खुद पॉजिटिवली चार्ज हो जो एनायन को एक्सचेंज करेगी उन्हें एनायन एक्सचेंजर बीड कहा जाएगा। ठीक है, चलो यहां पर मॉलिक्यूल्स को अगर इल्यूट आउट करना है तो हम क्या बनाते हैं, सॉल्ट का ग्रेडियंट। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यहां पर इल्यूशन कराने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो इल्यूशन कराने के लिए हमें क्या इस्तेमाल करना पड़ रहा है, ग्रेजुअल सॉल्ट कंसंट्रेशन या पीएच का वेरिएशन करेंगे। दोस्तों धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, सॉल्ट की कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हैं। कुछ मॉलिक्यूल्स हैं वो लो सॉल्ट पर ही सेपरेट आउट हो जाएंगे, कुछ हायर सॉल्ट पर, है ना, लो से हाई सॉल्ट का ग्रेडियंट बना रहे हैं, या लो पीएच से हाई पीएच या हाई पीएच से लो पीएच का ग्रेडियंट बना रहे हैं। यहां पर जो लास्ट बात आपको याद रखनी है कि अगर कैटायन एक्सचेंजर बीड ली, यानी ऐसी बीड ली जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ऐसी बीड्स ली, तो सबसे पहले इल्यूट आउट वह होगा जो खुद नेगेटिव हो, और जो खुद नेगेटिव होता है उसे एसिडिक मॉलिक्यूल कहते हैं, और एसिडिक की पीआई वैल्यू सबसे कम होती है, एसिडिक की पीआई वैल्यू सबसे कम होती है। तो कैटायनिक एक्सचेंजर कॉलम में सबसे पहले एनायन भागकर जाएगा बाहर, क्योंकि नाम ही कैटायन एक्सचेंजर है तो कैटायन को रोकेगा, एनायन को तो रोकने से रहा। सबसे लास्ट में इल्यूट आउट होगा वह जो कि सबसे ज्यादा बड़ा कैटायन है, यानी सबसे ज्यादा बेसिक है, जिसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट सबसे ज्यादा है। तो molecules with lowest isoelectric point, that is acidic molecule, will elute first. जिसका हाईएस्ट आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होगा वह सबसे लास्ट में आएगा। देन अगर एनायन एक्सचेंजर column chromatography की बात की गई है क्वेश्चन में, तो नाम एनायन एक्सचेंज है तो एनायन को एक्सचेंज करेगा, खुद कैटायन होना चाहिए, तो जो कैटायन को एक्सचेंज करेगा नहीं उसमें कैटायन सबसे पहले निकल आएगा। कैटायन सबसे पहले निकल कर आने का मतलब है, कैटायन सबसे पहले बाहर निकल कर आने का मतलब है बेसिक प्रोटीन सबसे पहले निकल कर आएगा, और बेसिक प्रोटीन की आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट वैल्यू सबसे ज्यादा होती है। ठीक है, तो ये ऑर्डर याद रखिएगा। इसी ऑर्डर के बेसिस पर दोस्तों सेपरेशन किया जाता है, और सेपरेशन के लिए ग्रेडियंट किसका बनाते हैं, या तो पीएच का या ग्रेडियंट बनाया जाता है सॉल्ट का। तो दोस्तों आज का सेशन मैं इतना थोड़ा छोटा ही रख रहा हूं क्योंकि मेरी बैक टू बैक क्लास है। कल से हम इसको और मजेदार तरीके से पढ़ने वाले हैं, थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे। आज हमने सिर्फ क्या बात पढ़ी है, आज हमने पढ़ी है शीट chromatography क्या होती है, column chromatography क्या होती है। शीट में हमने पढ़ा paper chromatography के बारे में और हमने बात पढ़ी है थिन लेयर chromatography के बारे में। फिर हमने थोड़ा पढ़ा है Gel Permeation chromatography में। Gel Permeation chromatography में सबसे पहला हमने पढ़ा hydroxyapatite chromatography के बारे में, थोड़ा ध्यान रखिएगा, मिक्स्ड मोड chromatography भी कहा जाता है। फिर Gel Permeation chromatography के बारे में पढ़ा है, जहां पर हम साइज के बेसिस पर, मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस पर सेपरेशन करते हैं। बड़े वाले सबसे पहले आते हैं, छोटे वाले उसके बाद। और लास्ट में हम पढ़ रहे हैं ion exchange chromatography के बारे में, जहां पर सेपरेशन आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के बेसिस पर, चार्ज के बेसिस पर होता है। अगर कैटायन एक्सचेंजर है तो कैटायन सबसे बाद में आएगा, एनायन सबसे पहले बाहर आएगा। एनायन का मतलब नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज मतलब एसिडिक मॉलिक्यूल जिसका लोएस्ट आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है। और अगर एनायनिक एक्सचेंजर बीड है तो एनायन सबसे बाद में आएगा। वहां पर दोस्तों पॉजिटिवली चार्ज, एनायन एक्सचेंजर में सबसे पहले कौन आएगा? एनायन सबसे लास्ट में, कैटायन सबसे पहले, ध्यान रखना। और कैटायन एक्सचेंजर में सबसे पहले एनायन, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहीं तक पढ़ते हैं, ओके। चलो दोस्तों, तो सभी को रिजल्ट्स हमारे बहुत फ्रूटफुल आने वाले हैं क्योंकि आप लोग बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं। इसी तरीके से मेहनत करते रहें ताकि हम सब मिलकर कलेक्टिवली अपने मंजिल तक पहुंच पाए, ओके। पढ़ते रहिएगा दोस्तों, हिम्मत मत हारिएगा, चाहे किसी भी प्रकार की स्टेशनरी फेज आपको रोकने का भरसक प्रयास करे, पर आईएफएस नाम की मोबाइल फेज के साथ आपको गतिमान होते रहना है। एक दिन हम एक अच्छे आरएफ वैल्यू के साथ, अच्छी आरटी वैल्यू के साथ या अच्छी आरवी वैल्यू के साथ बाकी सब लोगों से पृथक हो जाएंगे और यही हमारा एम है, ओके। तो thank you, thank you very much friends. तो आज हम यहीं तक क्लास को डिस्कस करते हैं, ओके, बाय फ्रेंड्स। मिलते हैं कल वापस, और अपने ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स को बताइएगा कल के बारे में ताकि और मजा आए पढ़ने में। Okay, so bye bye, take care.